मैं यूट्यूब चैनल तो फ्रेंट साज में फिर से आ गई हूँ एक नए केक के डिजाइन के साथ और यहां पर देखे मैंने दो केक स्पॉंज बना लिए थे यह सेम जो है सैवन इंच केक मोल्ड पर मैंने बनाये है फ्लैट वाला जो मैं यूज करती हूँ ना सैवन इंच केक मोल्ड मैंने 4.3 इंच का वह भी यूज किया तो उसमें भी केक को कड़े लिया तैसी जैसे हम बेड नाइफ के साथ क में करते हैं लिए यह जो केक यह नावन जा स्टिमाइज केक और यह जा जा बनने ओ है और ज्यादा फॉन्ब्ट नहीं है इस में चोर्डिक नाज ए वाली है आप सब को डेफिनेटली बहुत जादा पसंद आएगी इजी है काफी जादा मैं आपको पूरी टुटोरियल जो है इस फॉंडेंट डेकोरेशन की जितना कुछ है मैं सारा कुछ आज की वीडियो में शेयर करूंगी ताकि आपको जो है ना फॉंडेंट वाला पार् है कि जो डेकोरेशन मैंने फर्स्ट वाले टॉप सर्फेस पे की है यानि की सेकंड वाले लेयर भी उसे आप फर्स्ट में भी कर सकते हो तो वह चीजे में आपको बाद में बताऊंगी आगे जैसे जैसे वीडियो में आपके साथ शेयर करती जाओंगी तो बिना स्किप की एंड तक देखे आप आपको काफी जादा हेल्प होगी काफी इंफर्मेटिव वीडियो है काफी नया डिजाइन है और मैंने भी पहली बार इतना बड़ा पेपा पिक कड़ डिजाइन है वह बनाया है कस्टमर ने पिक्चर मुझे रेफरेंस दी हुई थी इसकी तो उसमे काफी ज़्यादा फॉर्डेंट वर्क था उतना कस्टम EAR को नहीं स्यूंकी फॉर्डेंट वर्क जो होता है एंस स्व देकुरेशन पार्ट जादा होता लेवोथ पूरा चाहते कि कश्टम अगर अगर स्दी रेदे तो वह हमारे यूज में हों अम सारा कहा सके तो यह सारी चीजे होती है customer demands की इसलिए उसके हिसाब से मैंने सारी चीजों को customize किया और जैसा कि था picture में मैंने उन्हें कहा था कि यह मैं अपना copy hand बनाऊंगी तो मैंने पूरी कोशिश की कि मैं वैसा भी copy करूँ और कुछ चीजे जो है अपने हिसाब से करूँ जैसा मुझे आटा है तो मेरी पूरी कोशिश है यहां पर जो लेरिंग है वह मैंने की और यहां पर जो बोड यह बढ़ा वाला यूज किया था यह मैंने 12 by 12 का यूज किया है 12 by 12 इंटो 5 ठीक है यह मैंने उतना बड़ा बोड यूज किया है ता कि थोड़ी सी करें मेरी लिए तो इसके लिये दो ड़ा नएको कि करिमया ला अपको पता है, मैं क्रुड़ा के लिए ठ्रॉबेरी वाला पता है, teen तो बाकी जो वीडियो को रेगुलर देखते हैं उन्हें सारा कुछ जो है प्रोसेस पता है और बाकी जो न्यू वीवर्स है जो फर्स टाइम मेरी चैनल पर विजिट करके मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो उनके लिए भी यह सारी चीज है कि मैं कौन सा प्रोड़क्ट यूज करती है प नहीं यहीं आट मिक्सचर खंधा गषयर दियरन आऑ और तो यह जा सबया में करते हैं वैसे ही मैं करोगी है हो च्यूट रच पिंड्र टालते हैं आप जेल, टाले लिविड मेड़ हैं अब ट兩個 मिक्सचर्ट है करते हैं बहुता जाँ यह जरे आपको डालता है आथ मैं ज कि उसी पी ब्रेंड का कर सकते हो जो आपके पास एविलेबल है यूप आइसिंग है इनर की जो केक के अंदर वाली फिलिंग है उसे भी हम इसके साथ ही करेंगे कवर और जो आउटर सॉफिस है उसे भी सेम कलर के साथ ही हम कवर करेंगे तो लाइट एकदम पिंक जो शेड है उस कलर का हमें कवर जो है यहां पे करना है केक को तो आइसिंग जैसे हम करते हैं वैसे ही बाकी जो चैनल पे एकदम नए है चानल को सब्सक्राइब करें चानल को सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है ऐसे ही सपोर्ट करते रहें मोटिवेट करते रहें धेर सारा प्यार देते रहें आप सब कि जो भी कमेंट्स आते काफी ज़ाद जैसा मैं कहती हुआ। मोटिवेशन बहुत मिलती है। मैं पूरी कोशीश रहेगी कि मह आपके अपके साथ हुआ। आपके जो डाउट है वो भी आपके साथ जanners भी हीयर। झाल रखो और आप सब बहुत quién पर मुझे मेरे एक वीफेर ने केकंए बना के मुझे टैक किया था। मुझे कफी ज़्जी हुई कि छो मितलब इतना अचा केक बनाए और उन्हों ने मुझे टैक किया। अच्छे से हम क्लीन करेंगे तो बड़ा वाला जो स्क्रैपर है यह मैंने यूज किया है वाइट कलर का आपके पास जो एविलेबल है वो भी कर सकते हो लेकिन यह बड़ा वाला गर आप लेते हो तो इसके साथ जो आपका काम है काफी जाएगा क्योंकि इसके साथ जादी ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दूँगी जब तक यह अच्छे से ठंडा होगा हम जो सेकंड वाली इसकी लियर है केकी उसे हम अच्छे से आइसिंग कर लेंगे जैसे मैंने इसे आइसिंग की है प्रोसेस एकदम सेम है फ्रेंट्स यह बड़ा केक है इसलिए मैंने आपको यह पूरा दिखाती हूँ और जिसमें फॉंडेंट की घर में नहीं करती हूँ एक नहीं होती हूँ है तो पूरे लीйर तो पड़ा जैलीक का म।्छा हम की काम होता है वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है तो इसलिए सेम प्रोसेस होता है सेकनड माली लियर तो यहां पर तरीके से कर दिया है जैसे मैं तब तक ठंडा करने लग दूँग उससे पहले इसका जो जो बोर्ड है वो हम अच्छे से कलीण कर लेंगे ताकि जो फ्रिज में यह जाता है ना के ठंडा होने के लिए तो बोर्ड जो है उसमें जो क्रीम लगी होती ना वह जो सेकेंड वाली लियर इसकी इसे जो है आप केक के उपर रखेंगे उपर रखने के लिए यहाँ मैंने दूसरे वाले साइट पे चोटी वाली जो पैलेट नाइफ है उसके साथ में केक को जो है टर्न टेबल से निकाल रही थी और उपर मैंने यहाँ एक लॉली बॉप स्ट कुछ भी लगाते हो केक को फिक्स करने के लिए ताकि वह गिरे ना उसे अब जो है आप इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि वह अपनी जगह पर एक तम अच्छे से फिक्स हो जाए और इसे जो है मैं यहाँ पर टर्न टेबल पर यह देखिए हाँ पर मैंने रख दिया है केक को और जहां पर मैंने यह वुडन डावल यह फिक्स की थी उस एरिये को भी हम इस तरीके से क्रीम को साथ कवर कर देंगे और उसके बाद जो है इसे भी मैं ठंडा होने के लिए तब तक रख दूंगी जब तक जो है मैं डेकुरेशन ना कर लूँ के की बागी सारी फॉ अब के पास अग़र यह फिण कर सकते हो डाग को एच जो यहाभर का है तो यहां पे मैंने मेरे पास ओल्ग कोलर का भी नहीं थीजाद है यह भी कोला के साथ यहाँ पे डिजाएन उह और यहां चाहिए के बना रही हूँ क्योंकि सामने मैं दूसरे वाले मुबाइल पे जो है ना फोटो रखी हुई थी जिसमें कस्टमर ने मुझे फोटो दी थी तो वो फोटो जो थी मैंने सामने मुबाइल पे रखी थी ताकि वहां से जो काट्टून का डिजाइन है वो मैं देख के पूरा इमेज को मैंने थोड़ा सा जूम कर लिया था ताकि जितनी भी डिटेलिंग पार्ट से वो मुझे अच्छे से क्लियरली नजर आए और यहां पर आप देखो जो पेपा पिक का जो फेस है वो मैं बना रही हूँ काफी एजी तरीका है आप सब बना सकते हो फोटो को जैसा म करें काफी एजी हो जाएगा और आपको अच्छे से समझ में भी आएगा तो यह देखें पूरे पार्ट को मैंने इस तरीके से यह कवर कर लिया था पैपा पिक का यह फेस बनाया था डिटेलिंग नाइफ के साथ इसे मैंने जैसा कट किया है एकदम फॉंडेंट के साथ व इसा ही पिक्चर में भी था तो यहाँ पर इसकी जो आईज है वो भी हम बनाएंगे और सबसे पहले यहाँ पर जो हमें एक आउटलाइन वाली शेप देनी है ना फेस पे वो हम दे देंगे यह मेरे पास फॉंडेंट टूल है इसके साथ मैंने दी अगर आपके पास यह इसके साथ आपको लगे कि यह काम कर सकते हैं उसके साथ भी कर सकते हैं जो वोडन स्टिक होती है उसके साथ भी कर सकते हो तो यहाँ पर जो है इसकी आईज है मेरे पास और उसके साथ जो है ना यहाँ पर हम दो साइट पे इस तरीके से इसकी आईज बनाएंगे जैसे हम ब जिसके साथ आप हमेशा काम करते हो उसके साथ भी तो यहां पर दो आइस इस तरीके से मैंने बना दी यह देखें काफी जी और फेस अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि काफी मतलब बन गया है और यहां पर जो थोड़ी बहुत डिटेलिंग है वह हम देंगे तो इसका जो यह नोस बाला पार्ट है इसे भी हम बनाएंगे इस तरीके से मतलब जैसा पिक्चर में है मैं वैसा ही कोशिश कर रही हूँ बनाने का जब आप पिक्चर देखोगे तो आपको भी समझ में आगा क्योंकि बहुत सारी पैपा पिक्स की ऐसी डिजाइन से जिसमें पैपा पि यह जो एक्सरा फॉंडन बजक्या था ना जो हमने कट किया था फेस से जो एक्सरा बजक्या था उससे मैं यह सो थारीके से इस तरीके से देखे काफी एजी है कुछ भी से वह Mexican गूमाते हूँ मैं आपको बना लिए और मुझे धरना से मीं जपा अरी लिए तो इससे उत् बस यहां से मैंने इस तरीके से cut करके जो round shape दे के इसे cut कर लिया है काफी easy con flour के साथ dust करते रहें friends और इसे dry होने दे अच्छे से fondant को dry होना जरूरी है तब ही वो cake पे अच्छे से fix होगा cake पे अच्छा लगेगा वो तो एक पर चुछ भी कराब नहीं तो क्रीम केक है आपको पानी की जुरत नहीं कि आपको पानी के साथ फिक्स करना हाता है इस तरीके से दोनों येर्स जो है ये मैंने बना लिये तो थोड़ी सी मैंने आपे शेप दी अगर आपको कहीं पर भी लगे कुछ भी अनिवेन है थोड़ी सी शेप देनी है तो वो आपको देनी पड़ेगी बिल्कुल भी शेप तो यहाँ पर ये भी पूरा कंप्लीट हो गया थोड़े-थोड़े से हाथों के साथ मैं शेप देती रहूंगी और आपको पता है कि फॉर्णन जो डेकुरेशन मैं आपको स्लोली दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए आप अगर कभी भी अगर डिसाइन बनाते हो तो आप बना सकते हो वीडियो को देखके अराम से ज़्यादा स्पीड में अगर मैं आपको दिखाऊंगी तो बहुत लोग ऐसे हैं जिनने जल्दी नहीं भी समझ में आता है लेकिन informative रहती है ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी और यहाँ पर इसका face हमें बनाना था जिसके लिए आपने देखा मैंने याप एक nozzle ले ली कोई भी बड़े size की nozzle लेनी आपको back side का use करना है इस तरीके से वहाँ पर एक आपको mark बनाना है face का इसके बाद detailing knife के साथ इसकी smiley वाले face का थोड़ा सा आपको जो है smiley वाला face बनाना है यहाँ पर आप जो है हमें पैपा पिक के हाथ बनाने जो same fondant है जो हमारा बच गया था जिससे हमने face बनाया जो इसका extra word बच गया तो इसके साथ ही जादी महनत नहीं है इसमें पर बना सकते हो यह आपके ऊपर डिजाइन ऐसा ही आप बनाना इस तरीके से काफी easy work है जादी महनत नहीं है इसमें लेकिन जो भी beginners है उनको थोड़ा सा लगेगा कि महनत है लेकिन जादी भी नहीं है इसमें इस तरीके से देखें मैने यह वाला हाथ बी cut कर लिया काफी easy है और यहाँ पर यहाँ पर मैं तीन जो है ना यहाँ पर कट करूंगी फिंगर्स को थोड़ा सा दिखाने के लिए तो इस तरीके से देखें मैंने तीन किये हैं यहाँ पर कट और हाथ से ना जो इसे थोड़ा-थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे ताकि हाथ के फिंगर वाला जैसे निशान बन जाता है ना वैसे यह बन जाए कुछ इस तो यहां पर फिर से मैंने थोड़ा सा सोचा मुझे डिटेलिंग देनी तो डिटेलिंग आपको देखनी पड़ेगी जब आप कट करोगे फॉंडेंट को किस तरीके से जो है ना यहां पर हमें थोड़ी बहुत फिनिशिंग देनी है यह आपके उपर है आप जब बनाओगे आपको आइडिया हो जाएगा क्योंकि फॉंडेंट वर्क जो होता है ना फ्रेंटस में महनत लगती है और अभी मार्केट में फॉंडेंट वर्क की सबसे ज़्यादा डिमांड है जितने भी केक्स है ना फॉंडेंट के जादा तर लोग मांगते है कस्टमर और मेरे बास ज जो है हमें पूरा कस्टमाइज केक वैसा ही मिलता है तो ऐसे जितने भी और होमपेकर से जो अग्दम और जादे प्रोफेशनल है वो भी इस तरीके से ही बनाते हैं ताकि कस्टमर जो है सटिस्फाइड हो जैसा पिक्चर में है वैसा ही होने मिले तो यहां पर पैपार्ट क कि जो बॉड़ी दिना वो हमें बनानी थी तो उसके लिए पिक्चर में भी रेट कलर था तो मैंने भी रेट कलर यूज किया आप चाहो तो कोई भी कलर यूज कर सकते हो अगर आप अपने मन से बना रहे हो तो लेकिन मुझे सेम एज़ेज बनाना है तो मैं रेट कलर ही एकदम एज़े और देखें यहां पैसे में फेज लगाना है तो मतलब यह चीज आपको भी समझ में आगी होगी किस तरीके से बना है तो यह देखें काफी जी से भी हम ट्राइ करने के लिए साइट पे रख देंगे और तब तक यहां पे मैंने यलो फॉर्णेंट ले लिय pater है तो मैंने तरीके से देखें काफी येजिए बस ऐसे एसे यूश्यप का ऊपर से रहा नीचे से ऑखी किया और यह साइट से मैंने से सर्कल करके घुमा लिया तो काफी एजी से बना लिए और कर거든 के अपको अपको समझ में आएगा कि यह डिजाई कैसा बना है तो इस तरीके से यहां पर डिटेलिंग नाइफ के साथ इसे भी मैं कट कर लूँगी अगर आपके पर फॉर्टनेट नहीं है यह वाला तूल तो आप दूसरा जो है किसी भी कटर के साथ यह किसी के साथ भी जो है ना कट कर सकते हैं तो यहां पर SIMPLE तरीके से हाफ मैं करूंग करने के तोनों को हम एक साथ ठीकस करके तोड़ इसाल मेन भी करेंगे हैं । इस तरे के साथ और उसके संके की ड देख रहे हो आप काफि सिंपल इसे कट करना मैंने उपर से भी यू शेट का इया नीचे से भी यू शेप और एक साई इस máquinas के म fondant की उपर रखकर उसके साथ भी cut कर सकते हो जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ तो यह भी काफी easy तरीका है cutting करने का तो यह पर सारे जो है वो मैंने जिस तरीके से आपको बताया मैं वैसे ही cut करूंगी और यहाँ पर जो है एक और चीज जो है यहाँ पर मैं बना रही हूँ यहाँ पर जो मैं पैपा पिक के जो पैर है ना वो बना रही हूँ तो यह भी पिक्चर में सेम जैसे है मैं वैसे बना रही हूँ और आप cutting देखे काफी द्यान से कि किस तरीके से मैं इसे काफी एजी है एक साइट से मैंने ऐसा कट कर लिया और दूसरे साइट से हाफ हम इतना कट करेंगे और नीचे साइट से इस तरीके से हम राउंड शेप में इस तरीके से घुमाके इसे कट कर लेंगे तो ये भी जो है ना काफी एजी है तो ये देखे इस तरीके से इसे भी मै सब्सक्राइब करें दिखा रही है तो अगरर यहां को दिखा रही है तो थोड़ी से वीडियूंग देनी है और इस तरीके से कट कर देना है यह देखे तो ऐसा ही जो है सेकंड प्रका जैसे हम नहीं है इतना मतम हैं आपकी जो हैं काफी हाड़ वरक है आप ज़्यादा नहीं बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है बस आपको टेकनीक सही आनी चाहिए और आप सही तरीके सही बना सकते हो तो थोड़ा सा यहाँ पर जो है मैं यहाँ पर इस तरीके का मार्क कर दूंगी इस फॉंडन टूल के साथ क्योंकि ऐसा ही हमें करना था तो सेम तरीके से एक मैंने बनाया है सेम एक और जो है इसी तरीके से मैं जैसे कहा कि मैं वैसा बनाऊंगी एक और पेर हमें बनाने यह नहीं कि दो पेर टोटल बनाने तो यह सारी चीजों में जो फ्रेंट्स का है थोड़ा बहुत टाइम लगता है तो हाथ में टाइम लेके ये सारी डिटेलिंग करें काम करें क्योंकि ये सब के कोई भी फॉंडेंट टूल नहीं है आपको सारी चीज़े जो है ना हाथ से बनानी पड़ती है और ये सारे के जो केक प्राइज है वो थोड़े से कॉस्टली होते हैं आप उसके हिसाब से जो के कोई भी चोटे बड़े जो बनाऊंगी और कुछ ने इस तरीके से यहां बहने बनाऊंगे यहां पर से कटकर लियो और उसे निकाल देंगे तो सार्स भी जो है काफी अच्छी लुक देने वाले हैं केक पे क्योंकि केक पे सारी डेकुरेशन वही है और साथ में यहाँ पर जो है ना मैंने रेट कल लगा फॉर्टनेट ले लिया तो यहाँ पर इसे भी हम अच्छे से रोल कर लेंगे तोड़ा सा डस लगा के और इसे जो ना स्माइली वाला फेस हमें बनाना है उसके लिए यहाँ पर मैंने दोनों कॉर्णर्स को कट कर लिया ताकि इसकी जो शेप है एकदम अच्छे से आजाए और यहाँ पर देखिए जो फेस है ना यहाँ पर जो हमने नोजल के साथ यहाँ पर मार्क बनाया था स्माइली वाला वो यहाँ पर इस तरीके से हम लगाएंगे तो थोड़ा सा पानी लगा के ब्रश के साथ इसे अच्छे से फिक्स कर तूँगी मैं साथ में देखें मेरे पास यहाँ पर जो वाइट फॉन लेना इसे हमें इस तरीके से गोल गोल ऐसे बाल्स बनाने चोटे बड़े मीडियम साइज के तो यहां पे स्टार्स भी कठो गए यह जो चुड़िया थी यह भी मैंने बना ली ऐसी सारी बना ली थी अब जो है यह मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसे fix कैसे करना है तो देखे एक वाली चुड़िया पे ना मैंने इस तरीके से पानी लगा लिया आप चाहो तो edible glue भी लगा सकते हो लेकिन मैं अभी तक पानी से आपको पहले मैं edible glue लगाती थी अभी मैं पानी से दिखाती हूँ ताकि जिनके पास नहीं है वो भी पानी के साथे से use कर सकते देखे दोनों को मैंने इस तरीके से fix कर दिया काफी अच्छे से इसलिए मैंने हर एक जो यह bird थी ना इसे मैंने double double size में मतलब काटा है double double pieces में साथ में मैंने fix कर लिया और यहां पर इसकी eyes बनानी है तो सबसे पहले यहां पर जो है मैंने white color लगा लिया फॉर्णन का थोड़ा सा पानी लगाया white color लगाया इस तरीके से यह देखें और यहां पर जो है छोटा सा black color का spot भी बनाएंगे ताकि इसकी जो eyes वाला look है यह काफी complete हो जाए तो इस तरीके से देखें यहां पर जो है थोड़ा सा मैंसे flat कर लूँगी इस तरीके से और यहां पर थोड़ा सा और पानी लगाके जो मैंने black color का यह वाला cut किया है fondant इसे मैं लगा दूँगी बस थोड़ा सा इसे छोटा सा मैंने roll किया था उसके हिसाब से यहां पर मैंने लगा दिया तो इसकी eyes बन गी और यहां पर जो है ना यह आपको दिखाई है काफी easy है काफी अच्छी look दी काफी cute सी look दे रही थी और cake को यही ज़्यादा beautiful बनाने वाली थी क्योंकि picture में भी यही decoration काफी attractive थी तो जब मैं बना रही थी तो मुझे भी personalis बहुत ज़्यादा पसंदा रही थी काफी cute बना है ना काफी easy तरीका मैंने आपको बताया ज़रूर ट्राइब करिएगा और यह मेरे पास color mist का जो gold color है edible का यह वह है लास्ट टाइम भी क्राउन मॉलन जो केक बनाया थी यही यूज किया था और यही यूज कर रही हूं तो थोड़ा साफ इपोपरेट जो लिकुड वाला है वह इसमें डाल दें दो तीन ड्रॉप तक थोड़ा सा मिक्स करें और उसके यूज करें तो और ज्यादा इस तरीके से सारे स्टार्स बना लूंगी तो यहां पर देखें केक जो हमारा था वो अच्छे से ठंडा हो गय चाहता है तो चाहता हेता है यहां हैं जब जादा नहीं से 15-20 मिनिट लगे छो करने के लिए तहब जब कस्टमर ने मुझे पहले हैं की लिया है पंदरा पीस मिनिट है क्रीम के साथ यह चाहिए लगा नहीं, क्रीम के साथ चीए ठीक्स करें का नहीं मुझा है को टुप लेखे इसाथ पहर लेखा भी देखाई पर लियरल ती नाना में रही है क्रीम के साथ यह अच्छे से फिक्स होरा है करें उन्हें पर सugerरें का ला पानी लागी के fondant, decoration थी, बाकी सारी चीजे थी, मेहनत थी, तो इसलिए और ये भी मेरे customer permanent है मैं तो काफी बार इनों ने लिया है तो थोड़ी सी quantity मैंने अपने हिसाब तो थोड़ी सी जादा कर दी थी, लेकिन वैसे 2 kg का ये एक एक था उनके हिसाब से तो यहाँ पर दोनों years मैंने लगा दी इसमें मैंने पानी लगाया था और years को मैंने अच्छे से यहाँ पर fix किया था तो ये देखे जो बड़े वाले हाथ थे ना मैंने यहाँ इस तरीके से लगा दी क्योंकि photo में भी ऐसे ही थे तो इसलिए मैंने ये बड़े हाथ कट किये काफी सिंपल है देखे जैसे मैंने आपको हाथ वाला प्रोसेस बताया वैसे ही करें और जिनके बड़े भाईया के या बचो के किसी के भी आ रहे हैं या फिर कोई किसी को कस्टमर को अगर देना है और रेफरेंस पिक्चिर दिखानी है तो ये वाला केक जिजाइन जरूर दिखाए ये वाला जो केक आप एक बड़ जरूर बनाए काफी इजी है जो भी बिगनर्स है वो भी बना सकते हैं इस तरीके से केक को तो एक बड़ ट्राइज जरूर करें और जैसे मैंने आपको कहा कि केक जो है मैंने 1800 का ये सेल किया और सेल्फ पिक अप जो केक था ये वाला मुझे खुद नहीं जाना था देने के लिए तो इस तरीके से इसकी पूच भी मैंने बना ली थी देखे आप सिंपल मैंने रोल करके नहीं गुमा दिया था बस और उपर चीजे मैंने आपको दिखाईये न वैसे मैंने सारी बना ली ये वली तो पर हमने ये लगा दिया और ये स्टार cabbage जैसे जैसे एक पिकट्र में थे वैसे वैसे डेकूरेशन हमें करनी थी और वैसे इसे हमें फिक्स करते जाना था तो ये तजों पर टपार पर हमारे कर सेट तो गया ना तो मैं भी बहुत खुश होगी थी क्योंकि मुझे भी था कि काफी बड़ा सा है कैसा लगेगा नहीं लगेगा फर्स टाइम इतना बड़ा बना रही हूँ और यहाँ पर बॉहल से ना छोटी छोटी जो हमने वाइट वाली मैंने आपको पताई थी बड़ी छोट जैसी है ना बस इसे हम इस तरीके से लगाते जाएंगे जैसा पिक्चर में है वैसा और यहाँ पर एक चीज और मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैंने यह चीज सेट की क्योंकि मुझे लग रहा था पतानी कैसे करूं लेकिन आइडिया आ गया तो मैंने सोचा इस तरीके स करते हैं तो अच्छा लगेगा क्योंकि पिक्चर में जो थी वो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि उन्होंने कैसे फिक्स किये लेकिन मुझे जैसा लगा मैंने वैसे फिक्स की और एकदम ऐसे ही फिक्स हुई है तो वह भी मैं आपको दिखाती हूं तो स्टार्स जहां प पिकप के लिए भी आरा है कस्टमर यह फिर आप खुद भी जा रहे हो केक की डिलीवरी देने तो भी केको कुछ नहीं होगा केक को अच्छे से बस फिक्स करें जो भी वुड़न डावल या स्टिक के साथ जैसे मैं करती हो वैसे केक आपका कहीं पर भी कुछ भी खराब नहीं जाओंगी जैसे जैसी है जितनी है डेकुरेशन उसके हिसाब से तो सामने वाला जो पोर्शन था यह आलमोस्ट कंप्लीट था और जो नीचे वाला पोर्शन था वो भी हमें कंप्लीट करना था एक बार आप चेक जरूर करें कि कहीं पर कोई कमी तो नहीं है अगर फोटो म की मातरी की शाए तो कि अच्छे से फिकस ही लेकी मुझे लगा स्चार्ड़ करें दिए क्लिए को जाटी मुझे उटि एक चार्या नीकाल पर कर दिनमाई ने के इंपक्र शीन बनाई हूं और समझ में पिक्ठर करों मैंने थे ग क्रीम एक अच्छी बाइंदिंग है ऐसे फॉंडेंट के साथ स्टिक होने के लिए तो यहां पे दोनों साइड पे मैं यहां पर भी क्रीम लगा दूगी तो यहां पर भी लगा दिया और यह जो चुडिया थी ना हमने दो बड़ी वाली उपर लगाई और ऐसे मैं आपको कहा तीन में कट करके रखोंगी तो वो तीनों भी जो ना यहां पर मैंने इस तरीके से पीछे लगा के क्रीम इसे भी इस तरीके से फिक्स करना है यह देखें तो यह क्या है ना एकदम अच्छे से फिक्स रहेगी गिरेगी भी नहीं कुछ भी नहीं अपनी जगा पे एकदम स् अच्छे कंपलीट हो गई है यह देखें काफी एजी है और देखें काफी क्यूट लग रहा है यह पॉर्शन तो अलमोस्ट कंपलीट है जो एक दो पॉल्स हमारे पास बच गई है जो स्टार्स बच गए है सारी चीजों को जो है इस तरीके से ही हम अच्छा लगाते फोटो से भी जादा तो ये बहुत अची बात है आपके कस्टेमर और जादा है अट्रेक्टिव हो जाएंगे आप जो भी काम करो बस थोड़ी फिनिशिंग के साथ करो थोड़ा सा चेंज कर दो ताकि लुक थोड़ी और अच्छी आए और ऐसा नौ के कॉपी पूरी कर लिए लेकिन अपना एक कॉपी हैंट बन जहें कि यह आपका डिजाइन है तो इस तरीके से सारे जो भी डिजाइन से सारे कवर कवर गरते जाएंगे चोटे बड़े जितने भी स्टार से यह देखें यहां पर लगाते जाएंगे कुछ स्टार को मैंने क्रीम के साथ फिक्स किया क प्सक्तिक केंब नियुकर क्रीमे करें चुने कि शरा मेड़ी है तो ऍट सको यह अच्छी बीड़ी आपटा तो एक हम झाँ करणे तक हैप उसमाने केंब पार यह तो चुने हो तो फेम बाज यह पार लेहा है तो यह डीखessä टार केंबे तो बिला T 목ण घंड पूरा पार्ट आपको कवर हो अच्छे से इसलिए मैंने यहां पर एक एक करके पूरी डीटेलिंग और पूरी चीजे आपको दिखाई हैं तो जो बड़े बॉय का नाम था वह भी मैंने कट करके रख लिया था कट आउट के साथ जिसे हम फॉंडेंट वाला कट आउट कहते ह यहां पर हैपी बर डे मुझे लिख लिख रही थी तो केक काई काई ब penalड काफी जादा बड़ा था लेकिन जब मैंसे यहां पर पहले सोछा पहले कि कहीं चोटावना पडस आपां बजिएमने प्र लिखा लिकन के ने के 박छने के बाद मुझे मुझे रोट लिखने यहां और जो ये पेपर पिक था ये भी बहुत अच्छे से फिक्स हो गया था तो ज़्यादा कुछ ऐसा था नहीं मैनत इसमें कि मैं अच्छे से फिक्स करने हैं आप देख रहे हो और सबसे बड़ी बात किसी जो हैं हमने एक दम अच्छे से ड्राइ कर लिया था ड्राइ करना फ्रेंट्स बहुत जरूरी है फॉंडेंट को ड्राइ जरूर करें आप जब भी डेकुरेशन करते हो और केक को हमेशा जब भी डिलीवरी देनी है केक कोई तो एक देट घंटा पहले आप ऐसे ही डेकुरेशन स्टार्ट करें अगर डेकुरेशन कम है तो पंदाबिस मिनिट पहले भी कर सकते हो और अगर डेकुरेशन बहुत ज़ादा तो हारली एक घंटा रख कर चले अपने हाथ में क्योंकि बहुत कई बर ऐसा होता है कि टाइम लग जाता है डेकुरेशन को देखने में चेक करने में सारी चीज़े तो यहाँ पर जैसा मैंने कहा कि देखिए एपी बर्डे से ही पूरा यह व्ला बोर्ड जो था ना भर गया था जबकि मैंने यह बड़ा लिया था ट्वैल्फ पई ट्वैल्फ का लेकिन यहाँ पर इसे मैंने सोचा कर आफ मुझे चेंजरे करने पड़ जो करने पड़ें पड़ें तो मै ऐसे तोड़ा से हैपी को उपर कर दिया और बटे वाले जो सेक्शन थी ना उसे मैंने थोड़ा इस साइड पर कर दिया ताकि बर्डे बॉइ का जो नाम है वो भी केक बोर्ड पर ही आए क्योंकि हैपी बोर्डे बहुत बड़ा अल्फबेट हो जाता है इस तरीके से तो टैग मैंने नहीं दिया था बर्डे का क्योंकि उन्होंने कहा था कि हमें हैपी बोर्डे बोर्ड पर ही चाहिए लिखा हुआ इसलिए मैंने इतना बड़ा यह बोर्ड लिया था ताकि डेकुरेशन भी अच्छी लगे क्योंकि जैसा केक है वैसी डेकुरेशन है और साथ में पूरा नाम मुझे लिखना है इस तरीके से देखिए हैपी बोर्डे मैंने य जो है आपके लिखना है तो सारी जीज़ेय है आप किसी भी कलर के साथ एसे कट-आउट कर सकते हो नाम को कोई दिक्कत नहीं है कि ऐसा है आपको फॉंडट एक ही लेना एक हमारेशन ना कोई भी बनके साथ आप और कुस ही एक अधी चीज़े जो थी डेकुरेशन की मुझे लगी तो वो मैंने बाद में आपे फिक्स कर ली और इसकी जो close up look है वो मैं आपको दिखा दी ताकि आपको पूरा cake समझ में आए तो ये देखें ये हमारा पूरा cake है इसकी decoration देखें I hope आजकी जो decoration आपको पसंद आई होगी informative लगी होगी काफी help हुई होगी तो इस cake को जरूर ट्राई करें मुझे जरूर बताए कि आपको कैसा लगा इस cake को बना के comment करके जरूर शेयर करें सबके साथ शेयर करें चैनल एकदम नया है ऐसे support और ठेड़ सारा प्यार करते रहें तो वीडियो के तो जरूर बताएं सबके साथ शेयर करें ऐसे support और प्यार करते रहें नए videos के लिए नए cake के ideas के लिए ताकि आप सबको help हो सके और आप अच्छा सीख सके थैक्स फॉर watching